हम पढ़ाते थे और बच्चों के अब कुछ नहीं करने देते थे। कहलिए कि नहीं तुमको पढ़ना है, तुमको ये सबसे काम मतलब नहीं है।
कि मेरा ऐसा इन्वायरमेंट है कि बढ़िया से पढ़ाई नहीं हो पाती है, अशांति है।
अच्छा, क्यों नाश्ता ग्यारह बजे?
क्योंकि मम्मी मेरे साढ़े दस बजे सुबह पाँच बजे जाती है तो सुबह साढ़े दस बजे मेरी माँ आती है काम कर कर। तो
मतलब माँ भी काम करती है और आप खुद भी ट्यूशन पढ़ाते हैं।
तो मैं मेरा फ्री में रहता है मतलब पैसा का पैसा लेकर नहीं मतलब
किसी ने क्या खूब लिखा है, बिना संघर्ष के चमक नहीं मिलती, बिना संघर्ष के चमक नहीं मिलती, जो जल रहा है तिल तिल उसी दिए में तो उजाला होगा। जी हाँ, चलिए आज हम आपको एक ऐसी ही दिए से मिलवाते हैं जिन्होंने अपनी हुनर, अपनी काबिलियत के दम पर आज अपना पूरा घर दिए से रोशन कर दिया है। चलिए हम बात जिनके बारे में कर रहे हैं कुछ सस्पेंस नहीं रखते हैं और सबसे पहले आपको उनसे मिलवाते हैं, लेकिन उससे पहले आप ये घर देख लीजिए और इस घर को देखकर आपको उनकी हालत समझ में आ गई होगी, लेकिन उन्होंने जो कारनामा किया है ना, आप चौंक जाएंगे कि कोई बच्चा इस घर में, ऐसे छोटे से घर में भी रह के ये इतना बड़ा काम कैसे कर सकता है। तो हम आ गए हैं Amarjit के पास। मैंने नाम तो सही लिया?
जी बिल्कुल।
तो Amarjit, मुस्कान ही बता रही है कि आपने तो कुछ कमाल कर दिया है।
जी, मुझे बहुत खुशी होती है।
अपने बारे में पहले कुछ बता दीजिए मुझे, कहाँ से कैसे शुरुआत हुई, क्या कुछ है?
कि मैं जब पाँच साल का था तो मेरी माँ Patna के घरों में काम करती थी, लेकिन संयोग से एक ऐसा शख्स के यहाँ काम करना स्टार्ट की जो कि फ़िलहाल अभी विश्व प्रसिद्ध उद्यमी हैं, जिनका नाम सर विवेक सागर है, जो कि डिक्सिटी ग्लोबल के सीईओ एवं फाउंडर भी हैं।
जी। जी।
तो मेरी माँ वहीं काम करने लगी और उन लोगों ने मेरा दाखिला सेंट डोमिनिक सेवियर्स हाई स्कूल से स्कूल में करवाया, जहाँ की वो उनकी बहन और वो खुद पढ़ते थे।
हाँ। हम्म।
उसके बाद मैंने धीरे धीरे उनकी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें एक career development programme Dexterity college होती है, उसमें मैंने अप्लाई किया, वे लोग मुझे चयन कर लिए और उसमें मैंने रिगरस ट्रेनिंग की और करियर डेवलपमेंट के लिए अच्छे अच्छे फील्ड एवं इंस्ट्रक्शन मुझे प्राप्त हुआ और मैं जो इंटरनेशनल एवं नेशनल अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में होती है तो उसका मुझे ज्ञात हुआ।
हम्म।
मुझे पता चला कि मेरे लिए ऐसे अपॉर्चुनिटीज़ है जिससे मैं अप्लाई करके अपने पैशन को अपना सक्सेस बना सकता हूँ।
जी।
तो मैंने एट्रिया यूनिवर्सिटी के बारे में जहाँ मैं अभी पढ़ने जा रहा हूँ उसके बारे में मैं जाना, उसके बाद रिसर्च किया और मैंने उस कॉलेजेस की अप्लाई डेट देखी और मैंने अप्लाई वहाँ किया और जो भी चार पाँच प्रोसेस होती है उन कॉलेज की, उस कॉलेज को पार करते गया और फिर एट्रिया यूनिवर्सिटी ने मुझे ये बोला कि हाँ आप मेरे यूनिवर्सिटी में आ रहे हैं और मैंने आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप के थ्रू बुला रहा हूँ।
मतलब 35 लाख रुपए पढ़ने के लिए आपको मिल रहे हैं।
जी बिल्कुल।
जी हाँ, जिस कॉलेज में, जिस यूनिवर्सिटी की ये बात कर रहे हैं, वहाँ पे 100% स्कॉलरशिप यानी कि उस कॉलेज की फ़ीस सब कुछ की अगर बात कर लिए तो 35 लाख है और इन्हें 35 लाख का स्कॉलरशिप मिला है। मतलब 35 लाख जो अमूमन जो मिडिल क्लास के बच्चे हैं वो तक नहीं सोच पाते हैं कि 35 लाख वाले कॉलेज में तो कहाँ से पढ़ेंगे। आपने ये हिम्मत कहाँ से दिखाई?
जी, मेरी हिम्मत तो सबसे बड़ी मेरी हिम्मत मेरी माँ है, जो कि इतने पॉवर्टी बिलो पॉवर्टी में रहकर वो उसने इतना इतना बड़ा सपना देखा।
इतना बड़ा सपना देखा। तो चलिए माँ के साथ भी हम, आंटी भी यहीं पे है, आइए हम इनसे भी बात कर लेते हैं। इनका कहना है कि इन्हें कुछ नहीं था, इन्हें आप पे विश्वास था।
हाँ हम पढ़ाते थे और बच्चों के अब कुछ नहीं करने देते थे। कहलिए कि नहीं तुमको पढ़ना है, तुमको ये सबसे काम मतलब नहीं है।
जी।
हम आधा रोटी खाएँगे वो मंजूर है, बच्चों को हम पढ़ाएँगे।
आधा रोटी खाएँगे बच्चों। यहाँ घर की हालत अगर आप देखें तो उससे आप समझ सकते हैं कि इनकी बातों में और यहाँ की स्थिति में कितनी सच्चाई है। आज खाने में क्या बनाई है चाची, ये बताइए हमको।
आज तो बनाए दाल चावल भुंजिया।
दाल चावल भुजिया। अब बेटा की खुशी में आज कुछ खीर पूरी नहीं बना है,
खीर पूड़ी नहीं बनाए इसीलिए कि तो बारह में नहीं बुला रहे तो टाइम नहीं मिला। और दूसरी बात कि आज सब चीज़ वाला है तो पूड़ी हम छान नहीं सकते हैं।
इसलिए खीर पूरी। हम्म। अच्छा,
बगल में सब तीज करते हैं तो पूड़ी छानना।
तो इसलिए दाल भात चोखा बनाई है।
दाल भात करेला भुंजिया बनाए।
तो आज तो द- दाल भात और करेला का जो भुंजिया है, आज तो करेला चीनी से भी मीठा लग रहा होगा।
हाँ जो तीता लगता है तो आज मीठा लग रहा है।
मीठा। आपको करेला का भुंजिया आज कैसा लगा ये?
मेरा फेवरेट है, इसीलिए
अच्छा, आपका फेवरेट है।
हाँ हाँ।
मेरी भुजिया अगर कोई फेवरेट है तो मेरी माँ मेरी माँ हमेशा बचपन से ही मेरा केरला का भुजिया फेवरेट है मेरा।
अच्छा, चलिए एक चीज़ मुझे ये बताइए, आप लोग ये सबसे पहले जो स्टूडेंट होंगे वो ये जानना चाहेंगे ना कि आखिरकार आपने ये तैयारी कैसे की, आखिरकार वो क्या, क्या करे कि उन्हें भी 35 लाख स्कॉलरशिप मिल जाए।
जी देखिए, पहले बात ये होती है कि जो एकेडमिक जो शिक्षा होती है उसमें तो आपको जी एकेडमिक जो शिक्षा होती है उसमें तो आप अगर आप रेंज में मिड रेंज में है या फिर अबव रेंज में, उस उतना मायने नहीं रखती, लेकिन एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ जो होती हैं, जैसे कि आप पब्लिक में पब्लिक को पब्लिक स्पीच होता है वो किसमें आप लीडरशिप आप में क्या है, अगर आप किसी को हेल्प करके आप लीडर बन सकते हैं तो वो भी है।
चलिए हम लोग बैठ जाते हैं यहाँ। हम्म।
और अपॉर्चुनिटीज़ का सबसे बड़ा ज्ञान होना चाहिए हम लोग को। जो हम मैं चूँकि ये अगर यूनिवर्सिटी में मुझे पैंतीस लाख की स्कॉलरशिप मिली है तो मेरा सबसे बड़ा कारण है कि मैं अपने अपॉर्चुनिटीज़ को जानता था कि मुझे हाँ यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ है, मैं यहाँ अप्लाई अप्लाई करूँगा तो मेरा बी के बी टेक का जो इंजीनियरिंग का सपना है साकार हो जाएगा।
हम्म, हम्म।
तो मेरा तो बस यही है हमारे जूनियर एवं जो भी हमारे छात्र अभी जो मेरे साथ पढ़ेंगे या फिर पढ़ रहे हैं, उनसे यही कि अपॉर्चुनिटी से जुड़े रहें और कंसिस्टेंसी में बरकरार रखें अपना अपना टेम्परामेंट बढ़िया रखें और एजुकेशन के फील्ड में वैसे ही सहयोग करते रहें।
जी। अच्छा, लोग ये कहते हैं कि घंटों वाली पढ़ाई की अगर बात करें जो फेमस है कि इसने इतना घंटा पढ़ लिया तो ये वाला चीज़ क्रैक कर लिया, इसने इतना घंटा, आपके केस में भी ये थ्योरी चली थी या नहीं?
जी। जी नहीं, मैं स्कूल से आता था और घर में पढ़ाई किया नॉर्मल रात में, चूँकि मेरा ऐसा इन्वायरमेंट है कि बढ़िया से पढ़ाई नहीं हो पाती है, अशांति है और थोड़ा बहुत मेरी खाने की भी जो टाइमिंग वो भी थोड़ा दिक्कत है। मैं नाश्ता ही सुबह ग्यारह बजे करता हूँ।
अच्छा, क्यों नाश्ता ग्यारह बजे?
क्योंकि मम्मी मेरे साढ़े दस बजे सुबह पाँच बजे जाती है तो सुबह साढ़े दस बजे मेरी माँ आती है काम कर कर, तो मैं नाश्ता ही ग्यारह बजे करता हूँ। और
अच्छा, अभी निकलेंगे तो सुबह में साढ़े दस बजे आएंगे?
अभी अगर पाँच बजे सुबह निकलती है मेरी माँ, पाँच से छः बजे सुबह निकल जाती है, उसको ये काम कर कर आती है तो ये नहीं, सुबह साढ़े पाँच बजे निकल जाती है।
हाँ। हाँ। रात में साढ़े दस बजे आती है। हाँ।
उसके बाद एक काम करती है, उसके बाद बर्तन वर्तन धोकर फिर फिर साढ़े दस बजे आती है तो खाना वाना बनाती है, ना स्नान करती है, फिर हम खाते हैं।
और फिर साढ़े दस बजे तक आती है। हम्म। हम्म हम्म।
उसके बाद उसके बाद डायरेक्ट खाना मेरा लास्ट में रात में होती है, या फिर बचा हुआ रह गया वो, या फिर रात में दो रोटी चावल बन।
मतलब मम्मी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर लिए कि हम मम्मी का काम में डिस्टर्बेंस हो, क्योंकि उसी बदौलत यहाँ पे है।
जी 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 बिल्कुल, माँ का माँ मेरे लिए प्रेरणा स्रोत है, तो माँ ही पर हम मैं हूँ, मेरे पर माँ है।
अरे ये ये चलिए आज के ज़माने में ये सब बात बदली, लेकिन आपके लिए आपकी माँ तो लगता है मतलब जो कोई नहीं कर सकता वो कर दिया है उन्होंने।
जी बिल्कुल बिल्कुल, ऐसे इन्वायरमेंट रह गई है बस। मेरी माँ जब मैं बच्चा था तब से देखा कि मेरी माँ वैसे इन्वायरमेंट में रही जहाँ की लैक ऑफ रिसोर्सेज है, वहाँ कोई रिसोर्सेज की दी नहीं गई है।
हम्म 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 हम्म।
फिर
यहाँ जिस इन्वायरमेंट में आप रह रहे हैं, मुझे लगता है यहाँ बहुत कम लोग बच्चे को उतनी शिक्षा को तरजीह देते होंगे कि बच्चे को पढ़ाएं।
जी नहीं, जी नहीं, अभी तो थोड़ा बहुत किराना दुकान वगैरह डेवलप कर गए, नहीं तो पहले ही फुल ऑफ झोपड़ी थी, फुल ऑफ हट, पूरा यहाँ झोपड़ी रहती थी।
हम्म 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 हम्म।
तो उस अभी तो थोड़ा बहुत बदलाव हो चुकी है, लेकिन उस उस समय भी मेरी माँ डोमिनिक में उस समय आज आज से लगता है दो हज़ार नौ में मैं क्लास टू में डोमिनिक में दाखिला करवाई थी। उस जी डोमिनिक में फीस उससे पहले मैं एक सौ रुपया वाला स्कूल में पढ़ता था।
अच्छा, डोमनी में कितने उस समय फीस कितना लगता था उसका? हाँ।
तो मैं शरद विवेक सागर जी के यहाँ गया, तो उन्होंने मेरा इंटरव्यू लिया कि तुम कैसे हो पढ़ने में।
हाँ। हाँ। हम्म।
उन लोगों ने बोला कि अच्छा पढ़ने में है, जो हम लोग चाहते हैं कि ये सेंट डोमिनिक सेवियर्स हाई स्कूल में पढ़े, तो उन लोगों ने मेरा दाखिला उसमें करवा दिया।
मतलब कभी आपकी माँ ये नहीं सोची कि सरकारी स्कूल में पढ़े?
जी कभी सर मैंने कभी सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ा।
अच्छा, चाची इधर है। चाची ये बात बताइए, जैसे पैसा नहीं रहता है ना तो बच, सोचते हैं ना गार्जियन लोग कि सरकारी स्कूल में पढ़ा देते हैं क्योंकि सब जानता है कि सरकारी स्कूल में कितना पढ़ाई होता है।
हम्म।
आपके दिमाग में नहीं आया कि हम घर में काम ही करते हैं तो बच्चा को सरकारी स्कूल में?
मेरा दिमाग में ही नहीं है सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है बढ़िया।
हम्म।
तो हम सोचे प्राइवेट स्कूल में पढ़ावे, इसको ट्यूशन पढ़ाए, यू के जी तक घर में पढ़ाए, यू के जी में एक बार स्कूल में डलाए सौ रुपया महीना में।
हम्म। हम्म। हम्म।
हुआँ डलाए, हुआँ से बाद इसका देखा कि बढ़िया अच्छा पढ़ने में लड़का, तो डोमनिक में डाल दिए।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, मतलब एक सरकारी स्कूल का कभी ख्याल भी नहीं आया।
नहीं।
अच्छा, इतना मेहनत करके जब पढ़ा रही थी बच्चा को तो ये कभी डर लग रहा था कि कहीं बच्चा नहीं निकला अच्छा तो?
नहीं, डर नहीं था।
डर था मन में, विश्वास था पूरा, आंख बंद करके बच्चा का।
हाँ एकदम बच्चा को विश्वास है, इसको डांट दबाड़ के हम पढ़ाते थे कि बच्चा तुम इधर उधर नहीं करना, बिहान कहेगा कि इतना बढ़िया स्कूल में माई पढ़ा रहा है, अब बच्चा उसका ऐसा निकल गया, तुम हमको रास्ता चलते नहीं दुश्वार करना।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
बाकी बच्चा समझदार था, अच्छे से निकला।
अच्छे से निकला। आज कितना गर्व हो रहा है, लग रहा है कि दुनिया जीत ली।
हाँ बहुत खुश है हाँ। बहुत खुश है, आगे चल के और कुछ करेगा तो और खुश होंगे।
लोग कहते हैं, ऐसे कहा जाता है कि जब कोई पढ़ नहीं पाता है सही से तो गरीबी है, मजबूरी है, बहुत सारे रीज़न होते हैं। आपने तो सारे रीज़न को ही ख़त्म कर दिया। आने वाले दिनों में तो कोई बोल ही नहीं पाएगा कि मेरे पास गरीबी है।
जी, वही बात है कि मेरे पास अब क्या हो गया, अब मुझे एक प्लेटफ़ॉर्म मिल चुकी है कि मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर पाऊँ।
हम्म।
तो अब मैं वो मेरी अब एक्सक्यूज़ नहीं रहेगी कि मेरे पास लैक ऑफ रिसोर्सेज़ थी।
हम्म।
अब मेरे पास अपॉर्चुनिटीज़ मिली है पढ़ने
लेकिन आपने लैक ऑफ रिसोर्सेज को भी मतलब पीछे छोड़ दिया।
जी, जी, बिल्कुल।
तो मतलब वो लोग जिनके पास संसाधन नहीं, उनके लिए आपका क्या मैसेज रहेगा?
मेरा मैसेज ये है कि आप कड़ी परिश्रम करते रहें, अपने जो शिक्षा है उसको अच्छा प्रयोग करते रहें और जो आप टेक्नोलॉजी या फिर गूगल या वेबसाइट जो भी आप चलाते हैं सोशल मीडिया, उसको एक अच्छे प्रयोग में ताकि आप अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड जो होती है, उसको आप खोजें, उसको जानकारी लें कि कहाँ का अपॉर्चुनिटीज़ है, उसमें बहुत आपको मदद करेगी, आप देश दुनिया को जान पाइएगा। तो पता चल गया, अगर आप रिसर्च नहीं करिएगा तो आपको यही लगेगा कि हम गरीब हैं तो हम सरकारी स्कूल में ही पढ़ेंगे, हम या अमीर है तो वो पैसा देकर जा सकता है।
हम्म।
जब आपको अपॉर्चुनिटीज़ प्राप्त हो पाएगी और आपके पास अगर क्षमता है अच्छा करने का तो आप ज़रूर करेंगे और अवश्य करेंगे।
देखिए, दुनिया में बहुत तरह के लोग होते हैं, बहुत सोच वाले होते हैं, जिनका अलग-अलग सोच होता है।
जी।
तो क्या कभी ऐसा भी हुआ है कि आप एक अच्छे स्कूल में पढ़ रहे हो, आपकी मम्मी क्या काम कर रही, उसकी वजह से बच्चे आपको कभी डिमोटिवेट करने की कोशिश की हो, या कभी लाइफ में आपने ऐसा झेला है कभी भी?
नहीं, एक्चुअली में कुछ हाँ, कुछ स्टूडेंट्स लोग होते हैं जो कि बहुत ऊँचे घराना से होते हैं तो थोड़ा-सा बहुत डिस्क्रिमिनेशन उनका उनके अंदर हो जाता है।
हम्म, हम्म। हाँ, करते हैं।
लेकिन मेरा एक मेरे में एक अच्छाई था कि मेरे जो टीचर्स थे, ख़ास करके मैट्रिक या क्लास 8 नौवीं की टीचर जो थी, वो हमसे बहुत प्यार करती थी।
हम्म। हम्म।
वो उनका सपोर्टिव जो जो रोल था ना मेरे ऊपर, वो बहुत अच्छा था। तो मुझे अब किसी से फ़र्क नहीं पड़ता था कि दोस्त क्या कहते हैं, वो क्या करते हैं।
लेकिन वो करते थे।
हाँ, करते थे, वैसा होता ही है।
हम्म।
वो सोचते थे कि दाई का बेटा है, तो उतना अगर जानते तो नहीं जानते तो ठीक रहता था कि जानने
हम्म। उस वक्त गुस्सा नहीं आता होगा कि इन लोगों को जवाब देना है इन फ्यूचर?
जी, उस समय सही बात है कि जो धोनी जी बोलते थे कि अपने क कर्म से अपना जो हमेशा बल्ला से जवाब दिए हैं, बस वही बात है कि हम सोचेंगे अपना वर्क से, अपना वर्क एथिक से हम जवाब देंगे किसी को। और वैसा घृणा तो नहीं करते थे ताकि अब उनके हिसाब मेरा मेंटालिटी नहीं था।
ज़रूर।
मेरा मेंटालिटी था आगे बढ़ना है हम हमको।
हम्म, हम्म।
मेरा कोई मेरे पीछे कोई खड़ा है, मेरे मेरे एजुकेशन को कोई फंड कर रहा है, मेरे उस उस पे खड़ा होना था कि उसका जो विश्वास है वो ना टूटे कि मैं उसके ऊपर पैसा अगर खर्चा कर रहा हूँ पढ़ाने में तो मुझे उसका विश्वास पे खड़ा होना है। सबसे बड़ी बात ये थी।
तो जो लोग, अ, आपको दाई का बेटा बोलते थे, तो उस वक्त वो लोग तो काफ़ी प्राउड फील करते हो कि मैंने किसी को निशा दिखा दिया, लेकिन उस वक्त आपके मन में क्या चलता था कि एक दिन आएगा जब ये लोग मुझे
जी। <laughs> जी, जी।
हाँ, वो तो लगता था कि एक दिन ऐसा आएगा जब वो लोग भी अप्रिसिएट करेंगे मुझे कि हाँ कुछ अच्छा किए हो।
हाँ।
आज है कुछ कुछ मैसेजेस भी आए हैं, कुछ कुछ किए भी हैं।
हम्म। अच्छा, आज तो ऐसा होगा कि जो रिश्तेदार, जो लोग जो नहीं पूछते हैं, क्योंकि बहुत सारे रिलेशन होते हैं जो नहीं बात करते हैं, नहीं पूछते हैं, खासकर काम की वजह से, तो और उन लोग में जो जिनका अलग सोच रहता है तो वो लोग, लेकिन आज के डेट में उन क्या उनका भी फोन आ रहा है, क्या वो भी पूछ रहे हैं?
हाँ हाँ। जी। जी, आज आज मेरी माँ पंद्रह साल पहले जहाँ काम दस से पंद्रह साल पहले काम करती थी, वो अभी कलकत्ता में रहती हैं।
हम्म। हम्म।
वो उन्होंने फ़ोन किया है मुझे, क्योंकि मैं इतना छोटा था तो वो चली गई कलकत्ता।
हम्म।
आज उन्होंने फ़ोन किया मुझे कि बधाई हो बेटा। हम मुझे जब बड़ा हो गया तो वो कभी देखे भी नहीं मुझे, पर वो आज बधाई दी हैं।
हम्म।
और दोस्त भी पूरा परिवार से, गाँव लोग में से भी पूरा बधाई दे रहे हैं।
हम्म, हम्म।
जाकर शहर में जाकर अखबार लाकर फिर हाँ पढ़ रहे हैं मेरे मामा लोग पढ़ रहे हैं जी।
हाँ। अच्छा। अच्छा चाची, ऐसा कोनो का फोन आया है जो जिसे में कोई औरत हो जो झगड़ा की हो फ्यूचर में, अब बात नहीं करती हो, आज बेटा की खुशी देख के वो भी फोन की कि अरे बधाई है आपका बेटा ऐसा कर लिया?
नहीं अभी तो नहीं फ़ोन किया एक ही गो फ़ोन किए कलकत्ता से दो गो किया कलकत्ता से फ़ोन।
एगो की है ना? हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ।
लेकिन बहुत अच्छा,
बहुत अच्छा बोला बहुत अच्छा आके बेटा किया है बहुत अच्छा पढ़ाए हैं बहुत मेहनत की हो तुम।
मतलब बेटा का उपलब्धि सारा गिला शिकवा सबसे दूर कर दिया।
हाँ।
तो चलिए, हम ये जो आपने उपलब्धि ली है इसके बारे में हम ये भी जान लें कि आपका पढ़ते कहाँ बैठ के थे?
हम पढ़ते बगल वाले रूम में।
दिखाइए मुझे कुछ दिखाइए।
कोई मेरे पास कोई पर्टिकुलर टेबल नहीं थी, पर मैं यही पढ़ता था।
हाँ। कहाँ पे?
जी, ये बेड पे।
अच्छा, ये बेड है। देखिए, हम पहले इनका अ, अम, Amarjit का हम पहले घर दिखाते हैं। वो छोटा सा किचन था और ये Amarjit का सपनों का घर है, ये बोल सकते हैं, क्योंकि इसी में इन्होंने अपनी जो सफलता की किताब है इन्होंने इसी घर में लिखी है। यहाँ एक छोटा सा अलमीरा है और यहाँ बेड है और यहाँ पे कुछ सामानें हैं। और इनका देखिए जो किताब कॉपी जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वो यहाँ पे रखा हुआ है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितनी मोटी-मोटी किताबें हैं, मतलब शायद ये वजन ना सह पाए उससे ज़्यादा मोटी किताबें इस पे रखी हुई है। और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, मतलब ये सब पढ़ लिया आपने?
जी, जब ये सब मेरी बचपन से लेकर ट्वेल्थ तक जितनी किताबें सब मैंने कभी जी, ये रेगुलर किताब है मेरी।
और यहाँ भी कुछ किताबें रखी हुई हैं।
मैं अभी फर्स्ट सेमेस्टर के लिए पढ़ाई कर रहा हूँ, वहाँ जाऊँगा तो मैं रिवीजन जी रिवीजन कर रहा था, तो ये मेरी रेगुलर किताब है जो जो कि मैं पढ़ता हूँ।
वहाँ जाने के लिए। अच्छा, ये रेगुलर किताबें हैं। और ये बैठ के कहाँ पढ़ते हैं? इसी बेड पे आप?
जी, बैठ कर यहीं पे करता हूँ, कोई टेबल वगैरह नहीं है मेरे लिए, तो मैं इसी पे बैठ के पढ़ाई करता हूँ।
हम्म। और कैसे देखते हैं कि जैसे अभी मतलब बैठ के पढ़ना स्टार्ट किए तो कितना देर पढ़ना है, क्या करना है, क्या रूटीन क्या रहता था आपका?
मैंने देखिए प्लानिंग की है, मैंने प्लानिंग करता था कि मुझे ये चार घंटा या पाँच घंटा वैसे नहीं पढ़ना है।
हम्म।
मेरा प्लानिंग ये रहता था कि मैं हर एक सब्जेक्ट को हर एक दिन महत्व देते चलूँ।
हम्म, हम्म, हम्म।
हर एक सब्जेक्ट को, उसी सब्जेक्ट को करता रहता था। मेरा ये नहीं चूँकि मेरा थोड़ा बिजी ये रहता था कि मेरे माँ कभी नहीं है तो हम नहीं है, खाना खाने में दिक्कत होता था थोड़ा बहुत, इसलिए दिक्कत होती था।
हम्म।
प्लस मैं ट्यूशन ही पढ़ाता था तो वहाँ भी समय देना पड़ता था।
अच्छा, आप ट्यूशन भी पढ़ाते हैं, इसके बारे में कुछ बताइए, कौन से बच्चे को पढ़ाते हैं आप?
जी, तो हम वही मेरी सन सन डोमिनिक सन डोमिनिक
यही बच्चा रहता था ऐसे बताते थे।
अच्छा।
हाँ।
अभी सन डोमिनिक पब्लिक स्कूल के जो कुछ छात्र हैं, क्लास एक क्लास फाइव में है, एक क्लास एट में, उनको मैं पढ़ाता हूँ।
हाँ।
तो
मतलब माँ भी काम करती है और आप खुद भी ट्यूशन पढ़ाते हैं।
तो मैं मेरा फ्री में रहता है, मतलब पैसा का पैसा लेकर नहीं, मतलब ये यहाँ पे रहती थी
पैसा के नहीं ऐसे बताते थे बैठे।
हम्म।
तो मेरी पड़ोसी हो गई।
आप फ्री में पढ़ाते थे?
हाँ, ये मेरी पड़ोसी हो गई, तो अब यहाँ से वो शिफ्ट हो गई हैं, तो मैं वहाँ पर भी अभी अपना सेवा जारी रखा हूँ।
हम्म, हम्म, हम्म। मतलब ये चीज़ कहा ये छोटी जिनके पास पैसा रहता है ना, वो भी फ्री में ज्ञान बांटने से पहले हजार बार सोचते, बोलते मेरे पास वक्त नहीं है, ढेर सारा बहाना। आप, आपकी माँ ये काम करती है, आपके पास पैसे की कमी है, सही बात है, और पैसा किसी के लिए ज़्यादा नहीं होता, उसके बावजूद भी आप खुद अपने लाइफ में इतना स्ट्रगल कर रहे हैं, उसके बाद भी फ्री में बच्चों को पढ़ाना, मतलब इससे अच्छी चीज़ नहीं हो सकती।
जी। जी।
मतलब कैसे दिमाग में आया, क्या है?
जी, पहले तो मेरी माँ भी बोल मेरी माँ बोलती थी कि ये तुमको काम नहीं करना है, तो मैं बोल मैं बोला कि मुझे पढ़ाना शौक़ है, तो मैम बोली कि माँ बोली कि अगर तुम पढ़ाओगे, अगर पैसा लेकर पढ़ाओगे तो तुम्हारा जो फोकस है वो पैसा पर चले जाएगा और तुम अपने एजुकेशन को प्रायोरिटी नहीं दे पाओगे।
हम्म। हम्म, हम्म।
तो मैंने क्या किया कि जो मेरे जो अड़ोस पड़ोस के मेरे जो लोग हैं, बच्चे हैं, और उनका तो पहले मैंने गार्जियन को फोर्स करके, वो किराना दुकान के हैं, उन गार्जियन को फोर्स करके जिस स्कूल से मैं पढ़ा उस स्कूल में दाखिला करवाया।
हम्म, हम्म। हम्म।
उसके बाद मैंने उन लोग को बताया कि कॉलेज ये स्कूल अच्छा है, और मैंने उनको गाइडेंस भी दिया, अपने जो भी मेरे पास स्किल सेट्स हैं उसको प्रयोग करके उन लोग को गाइड करता है।
हम्म। हम्म।
अभी करता भी आ रहा हूँ, अब एक दो महीना और करूँगा, उसके बाद मैं चला जाऊँ।
हम्म। मतलब खुद भी सफल होना है और आसपास के लोगों को भी सफल करना है, है ना?
बिल्कुल। जी, मेरा मेरा सफलता का राज के पीछे शरद विवेक सागर जी का हाथ है, क्योंकि उन्होंने मेरे एजुकेशन फंड किया, तो ये तो मेरा भी दायित्व बनता है, मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि मैं भी किस आगे बढ़ाएँ।
हम्म। कि आप भी किसी को आगे बढ़ाएं। मतलब यही होता है जब आपके साथ कोई अच्छा करता है तो आप दूसरों के साथ अच्छा करने का सोचते हो, और इनकी सोच तो मतलब आज Bihar InShots आपको सलाम ठोकता है कि मतलब इतनी अ, मतलब गरीबी में होते हुए भी आपने पैसे को तरजीह नहीं दी, आपने उन बच्चों के बारे में सोचा कि वो आगे बढ़ जाए, जैसे आज आप आगे हैं।
जी बिल्कुल, देश को आगे बढ़ाना है, खुद आगे बढ़ना है, आगे खुद बढ़िए और पीछे से अपना राज्य के समाज के बच्चों को आगे बढ़ाइए, तभी देश बढ़ेगा, तभी एक कंट्री बढ़ती है, तभी एक जो वर्ल्ड का जो जो वर्ल्ड जो सेक्रीफाइस कर रहा है हम लोग के लिए, चाहे हम पॉल्यूशन करते हैं, चाहे जो भी करते हैं, वर्ल्ड वर्ल्ड जो हम लोग से मांगता है वर्ल्ड को देना जरूरी है। और हर एक देश, हर एक राज्य, एक समाज एकजुट होगा, तभी वर्ल्ड फुलफिल हो पाएगा।
अच्छा, फ्यूचर क्या, क्या सपना क्या है?
मेरा सपना है कि मैं इंजीनियर बनूं, और मेरा सबसे बड़ा सपना तो पर्टिकुलर कोई एक ये नहीं कि मैं इतना बढ़ के और कहीं जॉब कर लूँ, बड़ा बड़ा फैक्ट्री में जॉब करूँ, पैसा कमाऊँ।
हम्म। हम्म।
मेरा सपना यही कि मैं शुरू से ही किसी के बदौलत ही लगता है कि मेरी जब से अगर बुद्धि होश संभाला है तो मुझे पता चला शायद विवेक सागर जी मेरे एजुकेशन फंड कर रहे हैं।
हम्म हम्म हम्म, होश संभाला है। हम्म
तो उसी समय से मेरी हो गई हेल्प हेल्प समाज सेवा समाज सेवा। मैं जानता रहा वो समाजी सेवा आदमी कर ही रहा है मेरे लिए, तो मैं भी जानता रहा समाज सेवा समाज सेवा।
हम्म
आज समाज सेवा करते हुए आज इस मुकाम पे हूँ कि सोशल एंटरप्रेन्योरशिप जो होता एंटरप्रेन्योरशिप जो होते हैं उनके संस्थापक है ये सर विवेक सागर।
हम्म एंटरप्रेन्योर से हाँ।
तो उनसे प्रेरणा मिलती है, इंस्पिरेशन मिलती है कि हम मेरा भी एजुकेशन ऐसा हो कि समाज में मेरे देश के लिए सहयोग हो।
हम्म। मतलब लोगों को रोजगार देना है इन फ्यूचर में जाके।
जी बिल्कुल जी।
अच्छा ये सब बात तो पढ़ाई की होगी, चलिए कुछ अच्छी बात कर लेते हैं। तो चाची बेंगलोर घूमे जाइएगा ना बेटा के साथ?
हाँ ज़रूर अच्छा करेगा तो ज़रूर जेबे करेंगे।
तो ले जाना है ना मम्मी को बेंगलोर घुमाने।
हाँ एक बार तो कोशिश रहेगी कि जाए।
है ना?
जी।
अच्छा इससे पहले गई हैं बेंगलोर की नहीं?
ना कभी नहीं Patna से छोड़ के बिहार शरीफ बिहार शरीफ छोड़ के Patna बस है।
Patna बहुत अच्छा शहर हम सुने हैं, वहाँ तो गर्मी भी नहीं लगती है।
जी जी उसको मैं इंडिया के फॉरेन बोला जाता है, फॉरेन बोला जाता
हाँ इंडिया का फॉरेन। तो तो चाची इंडिया वाला विदेश घूम लीजिएगा बेटा की वजह से, है ना?
हाँ।
तो मम्मी को सबसे पहला काम यही रहेगा कि मम्मी को बैंगलोर लेके जाना है।
है। जी एक बार तो ज़रूर मम्मी को बेंगलोर अपना यूनिवर्सिटी कम से कम दिखाना है, कहाँ रहेंगे कहाँ पढ़ेंगे वो तो दिखाना जी।
कहाँ पढ़ेंगे, मतलब मम्मी को संतुष्टि रहे। अच्छा ये भी लग रहा हो कि अब हम चले जाएंगे तो मम्मी यहाँ अकेले रहेगी।
हाँ थोड़ा सा लगेगा, सेक्रीफाइस तो है ही।
हम्म
कभी ज़िंदगी में दूर नहीं हुए अपने माँ से, हम कभी भी नहीं हुए हैं।
हम्म
और फादर के बाद तो आज तक हम Patna से बाहर ही नहीं गए हैं। मेरे फादर 2017 में उनका निधन हुआ तो उसके बाद हम आज तक Patna से बाहर माँ को छोड़कर नहीं गए।
हम्म, मतलब पापा 2017 में कहा जाता है कि एक बच्चे के सर से पिता का साया उड़ जाना यानी कि सब कुछ खत्म हो जाना, लोग वहाँ पे अपना हिम्मत हार देते हैं, आप उस समय कैसे संभाले अपने आप को?
जी। मैम सही में तो मैं हिम्मत हार चुका था, लेकिन मेरी माँ जो मैं रो मैं रो रहा था उसके एक महीने बाद मेरे पिता के देहांत के बाद, क्योंकि मैं मेंटली प्रिपेयर नहीं था, मैं स्कूल जाना छोड़ दिया था, उसमें भी मेरा स्कूल पढ़ ही रहा था संडौनी। मेरी माँ ने बोला कि नहीं तुम रो मत, तुम टेंशन मत लो, मैं तुमको पढ़ाऊँगा, मैं तुमको पढ़ाऊँगा, तुम्हारा नाम नहीं कटेगा। मुझे डर था कि मेरे पिताजी हैं तो, तो मेरा नाम कट जाएगा। मैं बोली नहीं मैं तुमको पढ़ाऊँगा, टेंशन मत लो, पढ़ाते रहूँगा। पढ़ा पढ़ाई मेरी चलती रही और बाकी मेरी के माँ की प्रेरणा थी, चलो मेरी माँ अगर अपना अपना सहारा और मेरा सहारा खोने के बाद मेरी माँ मेरे लिए सहारा बन रही है, इतना सेक्रीफाइस कर रही है, इतना हार्ड वर्क कर रही है, आज इतनी उम्र में मेरे लिए मेहनत कर रही हैं घर घर जाकर। मेरे मेरा सपना ये है कि माँ के लिए ज़रूर कुछ करेंगे। माँ अगर खड़ा चाहती है कि मेरा बच्चा अपने पैर पे खड़ा हो गया कुछ अच्छा करे, तो मेरा भी फ़र्ज़ बनता है कि नहीं वो माँ का सपना पूरा मुझे करना है।
तो इनकी बातें सुनकर आपकी भी आंखें भर आई होंगी जो इन्होंने चीज़ें बताई हैं, मतलब इन्होंने क्या कुछ नहीं अपनी ज़िंदगी में झेला है, क्या नहीं झेला है, मतलब हर मुश्किल हर बाधा को इन्होंने पार किया है और आज उसे पार करने के बाद इन्होंने सफलता पाई है। जी हाँ, और ये राह बहुत मुश्किल था लेकिन उसके बाद भी इन्होंने वो सफलता हासिल की है। और Amarjit से आज सबको, Amarjit से मतलब सबको आज Amarjit से ज़रूर कुछ ना कुछ सीखनी चाहिए कि मतलब अगर आपने कुछ ठानी है ना तो रास्ते में कोई पत्थर, कोई बाधा जो है वो छोटी पड़ जाएगी और आप सफलता तक ज़रूर पहुंचेंगे। किसी ने क्या खूब लिखा है, आ, मैं Amarjit के लिए बोलना चाहूँगी कि कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं हो सकता, कौन कहता है आसमान में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो तो यार। क्या Amarjit, मैंने सही कहा ना आपके लिए?
जी बिल्कुल।
तो आप भी उस पत्थर को तबीयत से अगर उछालिएगा तो Amarjit वाली सफलता आपको भी ज़रूर मिलेगी। कैमरा जर्नलिस्ट गुड्डू के साथ मैं पूजा प्रिया, धन्यवाद।